जी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप सो सब बेटा ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत होगी। स्टार्ट कर रहे हैं हम नेक्स्ट टाइप्स ऑफ forces पे, जिसमें हम बेसिक सी डेफिनेशन समझ लेते हैं कि व्हाट इज़ ContactForces. तो ऑब्वियसली जिन चीज़ों के दरमियान Contact होगा, फिजिकल Contact होगा, तो वहाँ पे जो forces जनरेट होंगी, एक्सचेंज होंगी, शेयर होंगी, उन forces को हम ContactForces कह देंगे। So contact forces exist between exist between the object that are in contact. बस आपने डेफिनेशन थोड़ी सी देख लेनी है। तो आपको ContactForce हमेशा प्रोड्यूस करने के लिए दो सरफेस के दरमियान क्या होना चाहिए, दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान भी Contact होना ज़रूरी है। क्लियर हो गया? तो ऐसी forces को हम कौन सी forces कहते हैं स्टूडेंट्स? ContactForce कहते हैं। जैसे पुशिंग अ बॉल, इसको ले लो, kicking a soccer ball, football जिस तरह है उसको किक लगाते हो तो ऑब्वियसली इस फुटबॉल को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाने के लिए आपको Contact का होना बहुत ही ज़रूरी है। क्लियर? नेक्स्ट स्लाइड में हम स्टूडेंट्स देखते हैं जी NonContactForces को, और ये ऐसी forces होती हैं स्टूडेंट जिनमें Contact नहीं होता, सिर्फ हम करीब लेके जाते हैं या हम दूर से ही उस फोर्स का इफेक्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं। Easy. So non-contact forces which do not require object to be in contact to exist, जिसका मतलब है Contact की जरूरत नहीं है। क्या मतलब निकला स्टूडेंट्स? मतलब ये निकला कि जब भी आप आयरन के पीसेस किसी मैग्नेट के करीब लेके जाते हो तो अभी वो आयरन के पीसेस इन Contact नहीं आते, उसके बावजूद भी ये जो आयरन के पीसेस हैं ये due to magnetic field lines, इस इफेक्ट की वजह से, मैग्नेटिक फोर्स की वजह से ये ऊपर अट्रैक्ट होके इसके साथ ही ये स्टिक हो जाते हैं। इसका मतलब है Contact तो भी नहीं हुआ था ना, उसके बावजूद भी forces का इफेक्ट हमें नजर आना शुरू हो गया। इसके साथ ही अगर आप ये बैलून को चार्ज करें with the help of some rubbing with the fur material, आप कह सकते हो कि आप जैसे इस बैलून को रब करते हो तो इस बैलून के ऊपर क्या आ जाता है स्टूडेंट्स, चार्ज आ जाता है। अब वो चार्ज कैसे आता है, कौन सा चार्ज आता है, क्या प्रोसेस होता है, इंशाल्लाह हम जब स्टार्ट करेंगे स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी तो हम वहाँ में वहाँ पे हम काफ़ी डिटेल से ये चीज़ देख लेंगे कि किस तरह चार्ज आता है। बहरहाल अब ये जो चार्ज आया इसकी वजह से ये जो वाटर की आ, एक वाटर जो इस डायरेक्शन में फ़्लो कर रहा था, ये अपनी डायरेक्शन चेंज करके थोड़ा सा ऐसे कर्व पाथ बना देता है। चेक कर रहे हैं आप, ये ये चेक करें, ये पानी इस तरह गिर रहा है। ठीक हो गया। तो देखिए ना, Contact में तो नहीं आया ना, बैलून आया ना वाटर इन Contact है, लेकिन उसके बावजूद भी forces का इफेक्ट जनरेट होना शुरू हो गया। कुछ दूसरी डेफिनेशन है जो कि आपके लिए ज़रूरी है स्टूडेंट्स अंडरस्टैंड करना, जिसमें आपके पास आ जाता है जी drag force और एयर रेजिस्टेंस आ जाता है। अगर आपने टर्मिनल वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट समझा है तो आपको drag force और एयर रेजिस्टेंस को समझना मुश्किल काम आपके लिए नहीं होगा, जस्ट because कि आपको मालूम है कि जो एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं एयर के अंदर, लिक्विड के अंदर, वो बम्बार्ड करते हैं आपकी सरफेस के ऊपर, चाहे वो एक एयरक्राफ्ट हो या एक ह्यूमन बॉडी हो। ठीक हो गया। अब जैसे ही आप वेलोसिटी इंक्रीज करते हो अपने ऑब्जेक्ट की, एयरक्राफ्ट की, चाहे आप सी के अंदर कर रहे हो, वाटर के अंदर करो या गैसेस के अंदर, मतलब एयर के अंदर करो, इन दोनों केसेस में वो जो मॉलिक्यूल्स की कोलिजन है वो फ्रंटल एरिया पे ज़्यादा हो जाती है as compare to backward areas. Clear हो गया? सो इमेजिन कर लो, सिंपल सी बात है, आप गाड़ी चला रहे हो तो आप गाड़ी चला ड्राइव करते करते ये जो हैंड है अपना ये बाहर निकाल दो, तो यहाँ पे जो एयर मॉलिक्यूल्स की कोलिजन है वो ज़्यादा हो जाएगी, यहाँ पे क्या होगी, कम होगी, तो एक रेजिस्टेंस फोर्स जनरेट होती है जो कि आपके हैंड को बैक साइड पुश करती है। इसी को हम कहते हैं स्टूडेंट्स drag force कहते हैं या एयर रेजिस्टेंस कहते हैं। So resistive force caused by the motion of the object through a fluid such as liquid or air, they act against the direction of motion of the object to slow it down. I hope so कि आपको अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। Thrust क्या होता है स्टूडेंट्स, जो बेसिकली हम एक्सेलरेट करते हैं अचानक, चाहे वो एक बाइक को कर रहे हैं, एक इंजन, अ, Thrust प्रोड्यूस कर रहा है, चाहे वो एयरक्राफ्ट से कर रहे हैं, एक शिप से कर रहे हैं। सो बेसिकली जो Thrust की डायरेक्शन होती है वो हमेशा फॉरवर्ड होती है, in the direction of motion होती है, and thrust is basically a sudden force in a particular direction होती है। इजी। सो ये दो तीन मैंने इमेजेस रखे हैं। अ, यहाँ देखिए Thrust आगे है बेटा, एयर रेजिस्टेंस हमेशा बैकवर्ड है, Thrust आगे, एयर रेजिस्टेंस पीछे। नीचे क्या है स्टूडेंट्स, वेट है। यहाँ पे भी Thrust है, कौन सा Thrust है, अ, सॉरी अप Thrust है जो कि अपवर्ड डायरेक्शन में। इजी हो गया। अ, ये अब कहाँ आप पढ़ेंगे, बेसिकली, उम, आर्किमिडीज प्रिंसिपल है, जितना मतलब आप फ्लूइड के अंदर वाटर को डिस्पर्स करते हो, वाटर उतना ही फोर्स आपके ऑब्जेक्ट के ऊपर लगाता है, इसको हम अप Thrust कहते हैं। इजी। आई होप सो कि सारी चीज़ें हो गई होंगी। Drag force है, Thrust है, वेट है, लिफ्ट है। लिफ्ट क्यों होता है? बेसिकली, uh, एक साइड पे प्रेशर ज़्यादा होता है, दूसरी साइड पे हम कम करते हैं, तो उसकी वजह से एयर जो है वो अप साइड फोर्स लगाती है एयरक्राफ्ट को, जिसे वो लिफ्ट कर जाता है। इजी। ओके जी, नेक्स्ट है स्टूडेंट्स हमारे पास Balance and Unbalanced Forces। तो ये तो नाम से ही जाहिर हो रहा है स्टूडेंट्स के Balance ऐसी फोर्सेस होंगी जिनमें फोर्सेस का इफेक्ट हमें ज़ीरो मिलेगा, और UnbalancedForces वो होंगी जिनमें फोर्सेस का इफेक्ट हमें जनरेट होता हुआ नजर आएगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट करते हैं स्टूडेंट्स कि अगर आप एक रूम में बैठे हो और उस रूम में एक डोर के, डोर पे अंदर से दो परसेंट फोर्स लगाना शुरू कर दें, क्लियर हो गया? इसका मतलब फाइव फाइव न्यूटन की टू परसेंट फोर्स लगाएंगे इन साइड और फाइव फाइव न्यूटन की आउटसाइड फोर्स लगाएं, तो क्या वो डोर ओपन होगा?
नहीं स्टूडेंट्स, नहीं ओपन होगा। इसका मतलब है जितनी अंदर फोर्स लग रही है उतनी बाहर फोर्स लग रही है, दोनों की डायरेक्शन चेंज है स्टूडेंट्स। तो उससे होगा क्या? उससे होगा ये कि दोनों फोर्सेस एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल करेंगी और आपका जो ऑब्जेक्ट है वो स्टेशनरी रहेगा। अब ये एनिमेशन है, इतना आइडियल केसेस तो नहीं होते जब भी आप हैंड रेसलिंग करते हो, सॉरी आर्म रेसलिंग करते हो। तो यहाँ पे देखिए ना क्या हो रहा है कि एक डायरेक्शन फोर्स इधर लग रही है, एक इधर लगाना चाह रहा है। अब चूंकि दोनों फोर्सेस इक्वल हैं तो ये आर्म्स जो है ये मूव नहीं कर रहे। सेम यहाँ पे भी देखिए एनिमेशन है, अब इसको ज़्यादा सीरियस नहीं लीजिएगा। जितनी बेटा लेफ्ट साइड फोर्स लग रही है उतनी क्या लग रही है, राइट साइड फोर्स लग रही है। तो इन दोनों केसेस में हमारे पास जो Resultant force है वो क्या आ रही है, जीरो आ रही है। ये देखिएगा, ये इधर फोर्स इक्वल लगा रहा है, ये इधर फोर्स इक्वल लगा रहा है, तो चूंकि दोनों फोर्सेस बराबर हैं तो एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर रही हैं, इसको हम कहते हैं Balance Forces कहते हैं। सो हम स्टूडेंट्स अपनी आसानी के लिए एक फोर्स को कहेंगे आज से फॉरवर्ड फोर्स, ठीक हो गया, जो कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी। आपकी अपनी मर्जी है, एक फोर्स को आप फॉरवर्ड फोर्स कर दो, एफ एफ जिसको हम कहेंगे, इजी। और रिवर्स डायरेक्शन में जो फोर्स होगी उसको हम कहेंगे बैकवर्ड फोर्स कहेंगे। क्या कहेंगे? बैकवर्ड फोर्स कहेंगे स्टूडेंट्स। और इसकी डायरेक्शन क्या होगी, इस तरफ होगी, और इसको हम किससे एब्रीवेट करेंगे, बी एफ से एब्रीवेट कर दो। एक फॉरवर्ड फोर्स, एक बैकवर्ड फोर्स। तो अगर आपको Balance Forces समझनी होंगी तो that's mean आप कहोगे कि Balance Forces के लिए फॉरवर्ड फोर्स हमेशा इक्वल होगी बैकवर्ड फोर्सेस के, इजी। और अगर दोनों में से एक डोमिनेट कर जाती है तो फिर forces Balance Forces नहीं रहती, फिर फोर्सेस आ जाती हैं UnbalancedForces आती हैं, जैसा कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। चेक कीजिए, यहाँ फोर्स लगी, यहाँ फोर्स लगी, फोर्सेस ज्यादा थी, स्ट्रिंग ब्रेक हो गई, तो पर्सन जो है वो साइड पे जाके गिर गए। ओके जी, आसान करते हैं और शायद थोड़ा सा मुश्किल हो गया होगा UnbalancedForces. तो यहाँ देख लेना, अब एक फोर्स अगर क्या है, यहाँ इस इमेज, इस इमेज को समझिए, ये देखें fifty five hundred five hundred balance थी, एक सेवन हंड्रेड कर दिया तो इस तरफ, इस तरफ क्या हो गया, मोमेंट ज़्यादा हो गया, that's mean forces इस तरफ ज़्यादा हो गई, तो कौन सी हो गई, ये UnbalancedForces हो गए। तो अगर एक तरफ आप ज़्यादा फोर्स कर दो, यहाँ पे देखिएगा, ये चेक करें, ये इधर मूव कर रहे हैं ना, राइट साइड क्या कर रहे हैं, ये मूव कर रहे हैं, इसका मतलब है कि एक तरफ जो डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट है, ये फोर्सेस की जो वैल्यू है ये ज़्यादा आ रही है, तभी टग ऑफ वॉर में जो ये लोग हैं ये इस तरफ मूव कर रहे हैं। ये चेक कीजिएगा, ये फोर्स लग रही है, अब चूंकि इधर की फोर्स ज़्यादा हो गई तो ये पर्सन किधर मूव कर गए, आगे मूव कर। क्लियर हो गया? ओके जी, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टेबल को आपने समझना है। Balance Forces को स्टूडेंट्स हम डिफाइन करते हैं sum of all the forces is equal to zero. क्या मतलब निकला? मतलब ये निकला कि जो Resultant force है, नेट फोर्स है, वो किसके बराबर है, वो है forward force minus backward force के। स्टूडेंट्स क्या है, बराबर है। तो अगर दोनों बराबर हो जाएं तो फाइव माइनस फाइव हो जाएगा और आपका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। सो रिजल्टेंट फोर्स हमेशा क्या होगी, जीरो होगी। Clear? Acceleration will be zero. So अगर आपके पास रिजल्टेंट फोर्स जीरो है, इसका मतलब है ऑब्जेक्ट की जो स्टेट है, स्टेट चाहे वो रेस्ट पे हो या चाहे वो मोशन में हो, वो मूव नहीं कर रहा। अगर वो रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे रहेगा, that's mean कि रिजल्टेंट फोर्स जितनी भी लग रही है उसको मूव नहीं करवा पा रही। उसमें जितनी आप अप्लाइड फोर्स लगा रहे हो उतनी आपको फ्रिक्शन मिल जाती है। ऑब्जेक्ट स्टैटिक है, ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, तो that's mean resultant force zero, तो एक्सेलरेशन भी क्या जीरो हो गई। अब केस करते हैं कि जब ऑब्जेक्ट मूव कर रहा हो तो फिर किस तरह से आपकी एक्सेलरेशन जीरो होती है। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जब भी आपके पास ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करेगा, यूनिफॉर्म स्पीड से मूव करेगा, इस केस में एक्सेलरेशन अगेन जीरो होगी। क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन नाम है वेलोसिटी या स्पीड में चेंज का। तो अगर स्टूडेंट्स चेंज नहीं है तो that's mean acceleration की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएगी। अंडरस्टैंड? बाकी अगर स्टूडेंट इसके मुतालिक आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मोमेंट का लेक्चर्स खोलिएगा, उसमें Lecture 3 या Lecture 4 में मैंने कंडीशंस ऑफ इक्विलिब्रियम मैंने वहाँ पे समझाई हैं। वो टॉपिक ज़रा आपने ध्यान से समझ लेना, ठीक है। उसको काफ़ी डिटेल में मैंने समझाया हुआ है, तो वहाँ देखिएगा तो ये चीज़ आपको वहाँ पे समझ आ जाएगी किस तरह से यूनिफॉर्म वेलोसिटी होती है तो एक्सेलरेशन जीरो होती है, या क्या क्राइटेरियाज होते हैं Balance OfForces के, वहाँ पे मैंने काफ़ी डिटेल में समझाया हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं, चेंज इन वेलोसिटी, तो that's mean acceleration zero, तो वेलोसिटी में जो चेंज है वो जीरो, इसका मतलब है ऑब्जेक्ट या यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है या ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है। ये मैं अगेन बात बार रिपीट कर रहा हूँ, या ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ठीक है। इसको आपने उस, उस लेक्चर से समझना है अगर आपको समझ नहीं आए तो। बॉडी किस में होगी, इक्विलिब्रियम में होगी, ठीक है। आगे चलते हैं। Sum of all the forces not equal zero, इस, इसका मतलब है रिजल्टेंट फोर्स में forward force minus backward force, तो एक फोर्स क्या करेगी, डोमिनेट होगी, जिसकी वजह से क्या आंसर आ जाएगा, टू, टू न्यूटन आंसर आएगा। ये टू न्यूटन फोर्स रिस्पॉन्सिबल है स्टूडेंट्स क्या करने के लिए, एक्सेलरेशन को जनरेट करने के लिए। इजी, बॉडी की वेलोसिटी को इंक्रीमेंट लगाएगा उसमें। आ, समझ आ रही कि नहीं आ रही? और अगर एक्सेलरेशन जीरो नहीं है तो that's mean velocity में चेंज हर सूरत होगा, चाहे वो इंक्रीज होगी चाहे वो डिक्रीज होगी, वेलोसिटी में चेंज मस्ट होगा। इजी। और अगर ऐसी कंडीशन है कि एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो गई है तो बॉडी इक्विलिब्रियम में नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि इक्विलिब्रियम की कंडीशंस है कि रिजल्टेंट फोर्स का जीरो होना जरूरी है, यहाँ पे रिजल्टेंट फोर्स की वैल्यू जीरो नहीं हो रही, that's mean कि एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रही है।
ओके जी, सो नेक्स्ट हम स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं free body diagram. Free body diagram होती क्या है? बेसिकली वेक्टर फॉर्मेशन का एक टेक्निक है जिसमें हम, अ, बजाय इसके कि पूरी डायग्राम बनाएं, हम सिर्फ और सिर्फ forces को एरोज और, अ, सॉरी एरोज से शो कर देते हैं, एक स्ट्रेट लाइन और एरो से शो कर देते हैं, जिस जो हमें बताता है कि फोर्स की डायरेक्शन इस तरफ है और इसकी value as compare to the other value कम होगी या, या ज़्यादा होगी। ये चीज़ आपको कौन बताता है? FreeBodyDiagram बताती है। तो इसमें इतना डिटेल समझने की जरूरत नहीं, टेक्निक समझनी है स्टूडेंट्स, सिंपल सी बात है। जैसे अगर यहाँ अप साइड फोर्स लग रही है और यहाँ डाउन साइड फोर्स लग रही है तो मैं FreeBodyDiagram किस तरह बनाऊंगा? मैं एक पॉइंट बनाऊंगा, ओके हो गया, और यहाँ से मैं क्या बना दूंगा, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ऊपर और इधर क्या बना दूंगा, डब्ल्यू नीचे, सिंपल सी बात होगी। सो ये FreeBodyDiagram है। क्या आप डायग्राम पूरी, अ, ये चीज़ हटा देते हो, सिंपल सिंपल, अ, सिर्फ आप क्या इधर प्रोड्यूस कर देते हो, सिर्फ क्या इधर मेंशन क्या कर देते हो, सिर्फ और सिर्फ आप forces को एरो की फॉर्म में मेंशन कर दो। तो अगर एक फोर्स ज़्यादा है तो उसका एरो लेंथी बना दोगे, एक फोर्स की वैल्यू अगर कम है तो उसका जो एरो है वो शॉर्टर बना दोगे। ये इंफॉर्मेशन हम इससे गेन करते हैं। ओके जी, अब स्टूडेंट्स हम निकालते हैं, आ, क्या निकालेंगे हम, रिजल्टेंट फोर्स की वैल्यू निकालेंगे अगर ऑब्जेक्ट अनबैलेंस कंडीशन में है, equilibrium में नहीं है, that's mean कि UnbalancedForces उस पर अप्लाई हो रही हैं। ओके जी, फर्स्ट कंडीशन में स्टूडेंट्स देखिएगा, एक ऑब्जेक्ट है। अच्छा मैं आपको पहले समझा देता हूं, जो भी राइट साइड फोर्स होगी मैं उसको क्या कहूंगा स्टूडेंट्स, फॉरवर्ड फोर्स कहूंगा। क्लियर हो गया। और जिसकी डायरेक्शन स्टूडेंट्स बैक साइड होगी मैं उसको क्या कहूंगा, बैकवर्ड फोर्स कहूंगा। इजी। अगर फॉरवर्ड फोर्स फ्रंट एरिया मतलब सामने की तरफ है तो मैं इसको क्या कहूंगा, प्लस के साइन से रिप्रेजेंट करूंगा। और अगर बैक साइड है स्टूडेंट्स तो मैं इसको क्या कहूंगा, नेगेटिव साइन से रिप्रेजेंट करूंगा। इजी। सो अब जरा फर्स्ट कंडीशन को देखिए। इस कंडीशन के अगर मैं FreeBodyDiagram बनाऊं तो क्या मुझे ऐसे नहीं बनानी चाहिए? एक डायग्राम इस तरह हो गई और एक एरो इस तरह लगा दी और एक एरो इस तरह लगा दिया। क्या ख्याल है स्टूडेंट्स, ठीक हो गया ना? तो ये इस, इस, अ, फोर्स की डायरेक्शन क्या है, फ्रंट, फ्रंट साइड पे 2 न्यूटन है, इस फोर्स की डायरेक्शन भी उसी तरफ है लेकिन इसकी वैल्यू 1 न्यूटन है। ओके, अब इस पे हम फार्मूला लगाते हैं। कौन सा फार्मूला लगाएंगे हम, resultant force. Resultant force is equal to forward force minus backward force. तो फॉरवर्ड फोर्स स्टूडेंट्स कितनी है आपके पास, जिनकी डायरेक्शन सामने की तरफ है, राइट साइड है, प्लस प्लस एक्स एक्सिस की तरफ है, तो ये बेटा है एक है प्लस टू और दूसरी क्या है प्लस वन। बैकवर्ड फोर्स है नहीं जी नहीं है, तो आंसर क्या आ गया प्लस थ्री। तो ये चेक करें, इजी हुआ कि नहीं इजी हुआ? तो आपका आंसर क्या आ गया 3। इसका मतलब है कि 3 न्यूटन क्या है स्टूडेंट्स, 3 न्यूटन है रिजल्टेंट फोर्स है आपके पास, जो कि इस ऑब्जेक्ट के ऊपर क्या हो रही है, इन दो forces के कंबाइन इफेक्ट से, अ, प्रोड्यूस हो रही है। ओके हो गया।
अच्छा जी, तो अब आपने एक और चीज़ का ध्यान रखना है स्टूडेंट्स, ज़रा ध्यान दीजिएगा अगेन। ये चेक करें ना, इसका कितना है मैग्नीट्यूड, इतना है, और इसका कितना हो गया, इतना हो गया, ठीक है, दैट्स मीन वन सेंटीमीटर, उसको कर लो यार, टू सेंटीमीटर इसको कर लो। तो जब आप इस वन सेंटीमीटर को, ये वन सेंटीमीटर ड्रॉ की है, ये कितने सेंटीमीटर है, टू सेंटीमीटर। अब इन दोनों को जब ऐड करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, आपका आंसर आएगा थ्री सेंटीमीटर। दैट्स मीन आपने अप टू थ्री सेंटीमीटर इस रिजल्टेंट फोर्स की के वेक्टर को आपने ड्रॉ कर देना है, लेंथ बना देनी है। आगे बात समझ, यहां देखिएगा, इधर देखें थ्री न्यूटन बेटा किधर है, इस तरफ है, फॉरवर्ड फोर्स। टू न्यूटन किस तरफ है, इस तरफ है। तो ये कौन सी हो गई, ये नेगेटिव हो गई, ये क्या हो गई, पॉजिटिव हो गई। अब लगाते हैं फार्मूला कौन सा, resultant force is equal to F F minus B F. So resultant force is equal to, what is forward force, three newton, what is B F, minus two newton, and what's the answer, plus one newton. ठीक हो गया। अब जरा ध्यान से आपने समझना है, बात उसी की मानी जाएगी, डायरेक्शन उसी की फॉलो होगी जिसकी फोर्स ज्यादा है। तो इन दोनों में से कौन सी फोर्स ज्यादा है, ऑब्वियसली थ्री ज्यादा है। क्लियर हो गया। तो इसके अगर मैं ऐसे पार्टीशन करूं, एक पार्टीशन, दो, तो ये तीन हो गए स्टूडेंट्स। तो इसके करूंगा तो ये इमेजिन कर लो टू हो गए। तो ये जो दो हिस्से हैं इसके, ये इसके दो हिस्सों को काट देते हैं, तो पीछे क्या रह जाएगा, वन सेंटीमीटर रह जाएगा। तो ये देखिए वन सेंटीमीटर का एरो टुवर्ड्स द राइट आ गया, और वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड था वो भी हमने क्या कर दिया, स्मॉल कर दिया। इजी, आई होप सो ये आपको समझ आ गया होगा, इतना मुश्किल कहानी तो नहीं है। एक फुटबॉल है, इसके ऊपर क्या लग रहा है, ट्वेंटी न्यूटन राइट साइड लग रही है, ट्वेल्व न्यूटन किधर लग रही है, इस साइड लग रही है। तो ये क्या हो गया स्टूडेंट्स, फॉरवर्ड फोर्स, ये क्या हो गया, बैकवर्ड फोर्स। तो resultant force is equal to forward force minus backward force करोगे तो ट्वेंटी में से ट्वेल्व माइनस करोगे स्टूडेंट्स तो क्या आंसर आ जाएगा, एट आंसर आ जाएगा। और ऑब्वियसली इसका साइज भी आप थोड़ा सा स्मॉल करके बता दोगे कि हाँ जी, जो फोर्स है, रिजल्टेंट फोर्स है, उसकी वैल्यू एट न्यूटन है, लेकिन उसकी जो आप मैग्नीट्यूड है वो भी क्या हो चुका है, कम हो चुका है। ओके, सो नेक्स्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स हम पढ़ते हैं न्यूटन फर्स्ट लॉ को। आई होप सो कि आपको आ, समझ आ रहा होगा, अगर नहीं समझ आया तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में, आ, नहीं तो इस वीडियोस को एक दफ़ा दोबारा रिकॉल कीजिएगा, दोबारा देखिएगा, तो आपको इंशाल्लाह अच्छी तरह अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। Okay okay, so thank you so much, अल्लाह हाफिज़।